इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं IND money platform के चार्जेस के बारे में। जी हाँ, वैसे तो मैंने इसके पहले दो महीने पहले वीडियो बनाया था, लेकिन अब इसके अंदर काफ़ी सारे चेंजेस आ चुके हैं। तो चाहे फिर इंडियन स्टॉक की बात हो, यूएस स्टॉक्स की हो, म्यूचुअल फंड्स हो, फिक्स डिपॉजिट हो, सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे कि इसके अंदर क्या मेजर चेंजेस आए हैं, कहाँ पे आपको क्या क्या चार्जेस बियर करने पड़ेंगे जब आप अपना पैसा विड्रॉल करते हैं या यूएस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, चाहे इंडियन स्टॉक्स में करते हैं, तो कहाँ कहाँ पे किस टाइप के आपको चार्जेस जो है यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो गाइस पूरी जानकारी मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो पहले चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग यूएस स्टॉक्स के साथ में ही, क्योंकि सबसे ज्यादा लोग इसी पर्पस के लिए इस ऐप को यहाँ पे यूज में लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेजर जो चेंजेस आया है वह है ब्रोकरेज का। अभी भी ये कोई भी आपसे अकाउंट ओपनिंग फीस यहाँ पे चार्ज नहीं करता है, ना ही कोई एएमसी फीस वगैरह चार्ज करता है, लेकिन अब से इसने ब्रोकरेज लेना चालू कर दिया है। यानी कि किसी भी अगर यूएस के स्टॉक्स को अगर आप बाय करेंगे तो point one five percent of the order size ये आपसे ब्रोकरेज चार्ज करेगा। यानी एग्जांपल देना चाहूँ, अगर आप दस डॉलर यहाँ पे इन्वेस्ट करने वाले हैं तो अल्टीमेटली आप कह सकते हैं, अगर इंडियन रुपीज़ के अंदर मैं बात करूँ तो एक से दो रुपये का आपको ब्रोकरेज इनको देना पड़ेगा, यानी कि आठ सौ रुपये के ऊपर पॉइंट वन फाइव परसेंट की कॉस्ट आपको यहाँ पे बेयर करनी पड़ेगी। इसके अलावा एएमसी फीस की चार्ज की बात करूं, पहले भी कोई चार्जेस नहीं थे। साथ में इनके ऐप के ऊपर पहले जो एसआईपी इन्होंने पॉज कर रखी थी वो अब यहाँ पे लाइव हो चुकी है, तो एसआईपी यहाँ पे एक्टिवेटेड है, उसके अंदर आपको कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं देने हैं। लेकिन गाइस ध्यान रखिएगा, यहाँ पे एसआईपी के लिए आपको ऑटो मैंडेट करना पड़ेगा। जी हाँ, ऑटो मैंडेट का मतलब ये होता है कि आपने यूपीआई के थ्रू या नेट बैंकिंग के थ्रू एक बार ऑटो मैंडेट कर दिया तो उसके बाद ऑटोमेटिकली उस डेट के ऊपर आपके अकाउंट से पैसा डेबिट होता रहेगा। तो उस केस में वैसे तो ये IND money कोई भी चार्जेस नहीं लेता है, लेकिन let suppose अगर आपके अकाउंट के अंदर सफिशिएंट पैसा नहीं हुआ तो बैंक ज़रूर आपके ऊपर चार्जेस इंपोज कर सकता है। और कई बैंक जो है ऑटो पे का भी यहाँ पे जो है चार्जेस लेते हैं। जैसे अगर मैं एसबीआई की बात करूँ, अराउंड फिफ्टी नाइन रुपीज़ के समथिंग यहाँ पे चार्जेस जो है वो लेता है। बाकी मुझे और बैंक्स का आइडिया नहीं है, मोस्टली बैंक जो यहाँ पे ऑटो पे की जो सुविधा है वो फ्री ऑफ the cost यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। वहाँ पे गाइस IND money app के ऊपर अगर आप यूएस के स्टॉक्स की एसआईपी करेंगे तो पहले आपके अकाउंट से पैसा जो है डेबिट होगा, उसके बाद में वो बेसिकली डॉलर के अंदर कन्वर्ट होगा और तब जाके वो इन्वेस्ट हो गया। तो वहां पे वैसे वो ब्रोकरेज वगैरह चार्ज नहीं कर रहा है, लेकिन आपको जो कन्वर्जन के जो चार्जेस वगैरह होते हैं वो सिंपली तरीके से आपको बियर करने पड़ेंगे। इसके अलावा गाइस अगर मैं विड्रॉल की यहाँ पे बात करूँ या डिपॉजिट की बात करूँ तो डिपॉजिट के ऊपर पहले से ये प्लेटफॉर्म फीस यहाँ पे चार्ज करने लग गया था पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट और मैक्सिमम हज़ार रुपये। और पिछले वीडियो के अंदर मैंने आपको लाइव दिखाया था कि IND money जो है प्लेटफॉर्म फीस करके यहाँ पे चार्ज करने लग गया है जब भी पैसा आप अपना ऐड करवाते हैं। साथ में गाइस IND money के ऊपर जिन्होंने भी फेडरल बैंक का सेविंग अकाउंट यहाँ पे ओपन कर रखा है तो उसके थ्रू अगर वो विड्रॉल करेंगे तो कोई भी चार्जेस नहीं है। लेकिन अगर वो अपना ट्रेडिशनल बैंक जैसे एसबीआई हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, एचडीएफसी हो गया, अगर उसको यूज़ में लेते हैं और उसके अंदर अगर आप डायरेक्टली विड्रॉल मारना चाहते हैं तो पाँच डॉलर पर विड्रॉल की फ़ीस आपको जैसे पहले देखने को मिलता था वही आपको यहाँ पे बियर करनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप लोगों ने इनका फेडरल सेविंग अकाउंट खुलवा रखा है तो उसके अंदर डिपॉजिट के अंदर केवल आपको प्लेटफॉर्म फीस बियर करनी है, लेकिन विड्रॉल के अंदर कोई भी यहाँ पे चार्जेस वगैरह आपको नहीं देने की जरूरत है। इसके अलावा गाइस अगर मैं इंडियन स्टॉक्स की बात करूं तो ये पहले भी कोई अकाउंट ओपनिंग फीस चार्ज नहीं करता था, एएमसी फीस भी इनकी जीरो है। इक्विटी की बात करूं तो इक्विटी जो डिलीवरीज होती है यानी कि normal investment, long term investment वगैरह हो गया, या फिर इंट्राडे सेम डे के ऊपर खरीदना सेम डे के ऊपर बेचना, तो उस केस में आपसे ट्वेंटी रुपीज़ या फिर पॉइंट जीरो फाइव परसेंट आपसे ये ब्रोकरेज चार्ज करने वाला है। और एफ एंड ओ इसने शुरू कर दिया है ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर। जी हाँ, और इसका जो पूरा प्राइसिंग स्ट्रक्चर है ना वो सिंपली यहाँ पे ग्रो के साथ में मैच करने वाला है, क्योंकि ग्रो भी यहाँ पे same kind of the charges यहाँ पे आपसे चार्ज करता है। बाकी जितने भी यार चार्जेस होते हैं वो स्टैंडर्ड होते हैं, वो सारे के सारे डीपी यहाँ पे चार्ज करते हैं। मेन इनका जो कमाई होती है वो ब्रोकरेज के अंदर होती है और ब्रोकरेज की प्राइसिंग इन्होंने डिट्टो यहाँ पे ग्रो के अकॉर्डिंग यहाँ पे रखी हुई है। इसके अलावा इस म्यूचुअल फंड के ऊपर यार ये पहले भी कोई चार्ज नहीं करता था, अब भी कोई चार्जेस नहीं है। आपको डायरेक्टली जो है कमीशन फ्री यहाँ पे आपको म्यूचुअल फंड देखने को मिल जाएंगे। फिर उसके अंदर आप एसआईपी करना चाहते हो, एसटीपी करना चाहते हो, कुछ भी करना चाहते हो, उसके अंदर कोई भी चार्जेस नहीं है। फिक्स्ड डिपॉजिट ये जो ऑफर करता है, चाहे बजाज फाइनेंस हो, श्रीराम फाइनेंस वगैरह हो, फेडरल बैंक का हो या फिर एसबीएम बैंक का हो, किसी के अंदर ये कोई भी चार्जेस वगैरह आपसे जो है नहीं लेता है। मतलब फिक्स्ड डिपॉजिट वाले इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे फ्री ऑफ the cost है। देखिए गाइस, अगर अल्टीमेटली मैं समराइज करना चाहूँ तो स्पेशली जो लोग यूएस के स्टॉक्स के लिए इस ऐप को यहाँ पे यूज में लेते थे उनको केवल अब यहाँ पे ब्रोकरेज जो है स्पेशली बियर करना है point one five percent of the order value. बाकी इसके अंदर और कोई भी चेंजेस नहीं है। अगर आप डिपॉजिट करेंगे पैसा तो point seven five percent of the order value आपको बियर करना पड़ेगा और ये मैक्सिमम केवल हज़ार रुपये चार्ज होगा। विड्रॉल के ऊपर कोई भी चार्जेस नहीं है। अगर आप फेडरल सेविंग अकाउंट के थ्रू यहाँ पे विड्रॉल वगैरह कर रहे हो और डिपॉजिट में भी आपके जो कन्वर्जन के चार्जेस होंगे ना वो बच जाएंगे अगर फेडरल बैंक के थ्रू जाते हो। बाकी अगर आप ट्रेडिशनल बैंक यूज में लोगे तो फिर भाई वहाँ पे तो जो कन्वर्जन चार्जेस लगते हैं वो आपको पता ही है, पाँच सौ से हज़ार रुपये की जो है फिक्स कॉस्ट लगती है आपकी, जो बैंक आपसे चार्ज वगैरह करता है। बाकी गाइस कई लोगों का डाउट्स ये भी था कि यहाँ पे जो है आप लोगों को पता होगा कि वेस्टेड इसका एक कॉम्पिटिटर है जो आपको यूएस स्टॉक की यहाँ पे फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। तो अगर आप मान लीजिए कोई लोग एसआईपी कर रहे थे आईएनडी मनी के साथ में भी, उनको पहले लग रहा था कि वेस्टेड अच्छा खासा ऑप्शन है, अब आईएनडी मनी अच्छा खासा ऑप्शन है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आईएनडी मनी के अंदर जो पैसा आपका ऑटो जो डेबिट होता है वो डायरेक्टली बैंक के थ्रू होता है। मतलब बैंक से पहला आपका पैसा जो है डेबिट होगा, उसके बाद में वो आईएनआर से यूएसडी के अंदर कन्वर्ट होगा और तब जाके वो एसआईपी के अंदर इन्वेस्ट होगा। जबकि वेस्टेड के अंदर ऐसा कोई भी सीन नहीं है, वहाँ पे आपके वॉलेट के अंदर जो पैसे हो, पड़े हुए होंगे डॉलर्स के अंदर, वहीं से सीधी आपकी एसआईपी जो है डेबिट हो जाती है। तो वो मुझे वेस्टेड की थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा जो है यहाँ पे मैं प्रेफर करता हूँ उस, उसी रीज़न की वजह से, क्योंकि वहाँ पे बार बार जो है मुझे अपने आईएनआर को डॉलर के अंदर कन्वर्ट नहीं करना पड़ता है। बाकी इसके अगर मैं चार्जेस की बात करूँ तो टू फिफ्टी रुपीज़ की अकाउंट ओपनिंग फीस है और ब्रोकरेज ये जो है पॉइंट ट्वेंटी परसेंट जो है of the trade amount basically ये चार्ज करता है और उसने ये मैक्सिमम कैपिंग लिमिट लगा रखी है ट्वेंटी डॉलर्स की। गाइस अगर आप एक न्यू यूजर है तो मैंने लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, जहां से ज्वाइन करने पे आपको कुछ एक्सक्लूसिव यहाँ पे रिवॉर्ड्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे।